वेल्कम तो दे वोल्ड जी के जी के संसार को और दबाएं बेल को सबसे पहले विडियो पाने के लिए जी के का भंडार इदर है आपका ध्यान किदर है क्योंकि जी के संसार ही है जी के का भंडार नमस्कार दोस्तों जी के संसार में आप सभी का स्वागत है आज आप सब के लिए एक बड़ी ख़बर लेकर रहा है और बड़ी खुलासा करने वाले हैं कि जीनों ने बीटे 2017 का पेपर दिया था उनकी रिजल्ट कल डिक्लियर्ट कर दी गई है उसमें बहुत बड़े पैमान उसे भी क्लिक कर ले और जो विडियो है वह बहुत से लोगों को इन्फॉर्मेसन नहीं है कि आखिर हुआ क्या है तो उनको शेयर जरूर करें उनको भी मदद मिले एक्चली देखो हुआ क्या है कि बिहार बोर्ट के तरफ से जो बीटेट का पेपर 23rd of July को हुआ था उस के जिएधृ में रहा कभी रिजल्ट को लेकर तो कभी एनसर की नहीं रिलेज करने को लेकर तो कभी वाइटनर को लेकर तो कभी कुछ तो आखिर इसमें क्या हुआ है वो चीज कुछ निकल कर सामने आईए वो आप वो मैं बताना चाहता हूँ पहले क्या हुआ कि result के लिए बच्चे को call करके बताया जाता है उनके detail बताई जाती है कि आपके marks इतने आए है आपके पूरा address बताया जाता है कि आपके address यह है यह है आपके इतने marks आ रहे हैं अगर आप इतने पैसे दोगे तो आपके result जो है वो clear हो जाएगी ठीक है उस पे मैंने वीडियो दी थी लोगों ने कहा कि नहीं ऐसा नहीं है लाश्ट में उस पे देखो सभी लोग पकड़े भी गए और आखिर खुलासा भी वहा कि हाँ बात सही थी तो फिर क्या इस बार क्या हुआ कि result जो है काफी धानली होने के बाद result आनन फानन में release किया गया कल जो की बिल्कुल गलत है ऐसे नहीं है कि धाई लाग बच्चे में से सिर्फ 17% ही बच्चे पास करेंगे और मैं एक बात आपको बता दूँ कि जो 17% result हुआ है अगर उसमें सही से देखा जाए जो अभी result रिलिज हुआ है तो उसमें 10% बच्चे ही पास होंगे तो इसमें क्या हुआ है वह आपको मैं बता दूँ कि जो अभी category जो रखी गई है cutoff सभी category के cutoff जो रखे गए है वह आपका रखा गया है general जो है general के लिए जो category रखी गई है general category के लिए cutoff 60% है यह आप सभी को पता है OBC जो इसमें आता है BC, EBC और general या फिर जितनी महिला है वह आती है इसी section में उनके लिए रखा गया है 55% ठीक है और जो AC, ST से बिलॉग करते हैं उनके लिए है 50% यह आप सभी को पता है तो इसमें कुछ changes क्या हुए है इसमें changes जो हुए है कि जो paper हुआ था उसमें कुछ question गलत थे तो उस question को हटा कर जितने question बचे जैसे social science में ले लो paper 2 के तहद जो social science हुआ था उसमें 6 questions गलत थे ठीक है तो क्या किया गया है कि 144 का अगर male आप है general से तो 60% आपको लाना है अगर आप female है तो आपको 55% लाना है इसी तरह से result दी गई है यानि कि अगर आप female से है तो आपको 79% लाने है तो इस तरह से result जारी की गई है जो कि इसमें सबसे बड़ी बात है कि जो question गलत हुए है वो board की तरब से हुई है ना कि candidate की तरब से तो इसमें तो full marks मिलने चाहिए सबसे पहले आराम से पास कर जाते है तो सबसे बड़ी धांजी तो यहीं प्यूई है board की गलती candidate क्यों जेले ठीक है क्योंकि इनकी केरियर की बात है board की कुछ नहीं board अगले साल फिर exam करनेट करवा देगा लेकिन एक साल के चक्कर में कितने candidate की जो केरियर है चौपट हो जाएगी दूसरी बात यहां पर आती है कि 60% जो marks रखे गए हैं जेनरल के लिए तो यह इसी के कटेगरी के अंदर other state वाले भी आते हैं ठीक है क्योंकि outside of बिहार जितने भी बिहार के बाहर के candidate है ओ जेनरल में count होंगे ना कि रिजर्ब कोटा में आएंगे लेकिन यहां पर धान ली क्या किया गया है यहां पर धान ली किया गया है कि जो बच्चे जो candidate बाहर के हैं जारखर्ण, यूपी, बेंगौल कहीं के भी हैं उन्होंने क्या कि कि कुछ को तो पता होता है कि हां जो मैं बिहार में फॉर्म भर रहा तो मैं general count होंगा तो general हो डाल दिया तो उसकी result जो है अगर उसको 60% marks नहीं मिले तो उसकी result जो है रोक दी गई फेल कर दिया गया लेकिन जो candidate इसी में अगर आता है जो OBC से बिलॉंग करता BC से उसकी 81 marks है और वो qualify कर गया है ठीक है जो की उसे नहीं होनी चाहिए थी उसे मात्र 55% marks में उसे qualify कर दिया गया है जब board इतना सक्षम नहीं है कि पहले वो filter कर सके कौन candidate जो है वो बिहार में reserve category के अंदर आता है कौन जो है कि बाहर स्टेट के है वो जेनरल में count होगा तो आप कैसे blame कर सकते हो candidate को कि आपने वाइटनर यूज किया है और आपकी रिजल्ट pending की जाते है यानि कि आप चीट कर रहे हो candidate के साथ जो candidate वाइटनर यूज किया है उसे समझ में आता है कि उसने गलती की है लेकिन जो वाइटनर यूज नहीं किया उसकी रिजल्ट भी आप pending रखते हैं और invalid बताते हैं कि due to use of वाइटनर ये बिल्कुल गलत है दूसरी बात जहां exam center था वहाँ पे जो invigilator थे वह सही से guide नहीं कर पाये हैं उनकी misguiding की वज़े से कितने बच्चे ने form भरने में जो OMR seat होती है उसको भरने में गलती की है जहां पे booklet number डालना था वहाँ पे six digit के थे booklet number और वहाँ पे box जो seven बना हुआ था वहाँ पे बहुत लोगों ने गलती की है जो कि invigilator के तरब से बताया गया कि कहीं से भी छोड़ के भर दो जो कि गलत हुआ है उसके चलते भी बहुत लोगों के जो result है ओ पेंडिंग हुई है तो मैं सभी से बताना चाहूंगा कि आपकी result जो है किस कारण से हुआ है यह जानने का आपका हक है क्यों आपकी result पेंडिंग रखी गई है इन्वैलिट की गई है जबकि आपने कोई गलती नहीं की तो आपको जानने का पूरा अधिकार है आप सब जिनकी result पेंडिंग हुई है और इनको लगता है कि उनके marks कम आए है तो सबसे पहले मैं बता दूँ कि जो question गलत हुए है किसी section में science section में 10 हुए है तो social science में 6 हुए है तो जो बिहार board है उसको full marks देने होंगे क्योंकि जो question है वो board की तरफ से गलती की गई है उनके setter ने गलती की है candidate की कोई गलती इसमें नहीं है तो इसलिए उसे full marks देने ही होंगे और दूसरी बात जो लोग वाइटनर यूज नहीं किये और उनका result due to वाइटनर बता रहा है invalid वो एक बार आप सभी board office जाए और वहां पे authorized person हो उससे आप जानने की कोशिस करें कि आखी result जो है क्यों pending बता रहा invalid क्यों बता रहा आखी region है क्या अगर वहां से आपको satisfaction नहीं मिलता तो आप RTI में अगर आपको जबाब नहीं मिलता तो आप further step के तोर पे आप नयाले भी जा सकते हैं क्योंकि बिहार में अभी कुछ दिनों से इस तरह की घुटाले और धानली हो रही है तो आपकी लाइफ से जूड़ी बात है इसलिए आप इससे serious वे मिले और इस पे आगे बढ़े तो और मैं कहता हूं कि अभी जो अगर result सही से release की जाए तो 10% लोग भी पास नहीं होंगे जो कि अभी 17% दिखाया जा रह है उनकी result so की गई है reserve category में तो candidate आप सभी मिलकर जितने आप सब की group है आप सभी एक बार जरूर बोड ऑफिस जाए और अगर आपको पास नंबर है तो नंबर पर पहले संपर्क करें नहीं होता तो आप बोड ऑफिस जाए और उससे भी नहीं होता तो आप RTI जरूर डाले और आपको जवाब जानने का हक है कि आपकी result किस बैसिस पे pending रखी गई है सभी तरह से धानली होती है कभी call करके आता है कि आप इतने पैसे दो आपको पास किया जाएगा जो reality है उससे तो आपको face करना ही होगा अगर आपने सही किया है आपने कोई गलती नहीं किया तो नहीं हुई है तो आप सभी एकता बनाए रखें और word office जाए और अपनी जानकारी पक्ता करें कि आखिर किस बैसिस पे उनकी result जो है pending रखी गई है चलिए मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद और अगर आपकी कोई query हो तो आप मुझे संपर्क कर सकते है झालाए कि और जयुले कोईаша चलिए में खुषो कारे वे बनाए और आपकी कोई भे गाहना हो जो है कितना की है जे पो मुझे का जो है दो की खालेा ख़र elegant चलिए और मुझे पर है का जो जो हुधे जो क्सीन सबस्तों जो है कि वे एंगकी कर से बनाओ MK25 झाल झाल